नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं Anjeesh Maurya आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel expert online classes में। दोस्तों आज हम लोग देखिए लेक्चर नंबर 11 पढ़ रहे हैं, PLC SCADA microcontroller. ये क्वेश्चन सीरीज चल रही है, यूथ बुक की है। इसमें हम लोग क्वेश्चन को डिस्कशन कर रहे हैं। इसमें लेक्चर नंबर सेकंड है अस्सी इक्यावन Microcontroller का। आइए हम लोग देखते हैं, देखिए क्वेश्चन क्या है। इसमें पच्चीस क्वेश्चन तक हम लोग लेक्चर नंबर पहले में कंप्लीट कर चुके हैं। और आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर आप लोग को स्पीड थोड़ा सा स्लो लगेगी तो स्पीड को आप लोग बढ़ा लीजिएगा। बाकी मैं कोशिश करता हूँ कि थोड़ा सा स्पीड ज़्यादा रहे और कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को आप लोग डिलीवर कर सकूँ। तो आइए हम लोग देखते हैं इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या है। What is the addressing mode of M O V B at the rate R zero in अस्सी इक्यावन Microcontroller. अस्सी इक्यावन Microcontroller में एम ओ वी का मतलब क्या होता है? देखिए जो इंस्ट्रक्शन है, एड्रेसिंग एड्रेस वैल्यू है, इसका इंस्ट्रक्शन है, इसके में एम ओ वी की B at the rate R zero का मतलब क्या होता है? तो देखिए इसका जो यहाँ पर आंसर जो है, देखिए ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड होता है, इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड होता है इसका जो एड्रेसिंग मोड का मतलब होता है। देखिए अब M O V B at the rate R zero का मतलब क्या होता है? देखिए जैसे कोई भी डाटा है, ठीक है, मूव डाटा, इसे एम ओ वी का मतलब होता है मूव डाटा। तो इसमें जो डाटा है मतलब कि देखिए move content of RAM location where address held by R zero, R zero से मतलब कि जैसे कोई भी डाटा है उस डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए आप जैसे यहाँ पर बी दिया है तो बी दिया है, बी का मतलब होता है कि जो डाटा है देखिए आपको ट्रांसफ़र करना है वो यहाँ ट्रांसफ़र करना है, बी में ट्रांसफ़र करना है। अगर यहीं पर ए रहा था, ए का मतलब एक्यूमुलेटर हो जाता है, तो मतलब कि जो डाटा है वो मेमोरी से एक्यूमुलेटर में आपको ट्रांसफ़र करना है। ये इसका मतलब होता है कि मतलब कोई भी डाटा है तो बी है तो इसका मतलब क्या है, ये बी से ट्रांसफ़र करना है और कहाँ करना है, ये आर जीरो में करना है। ये आप लोग ध्यान रखिए, इसमें ये पूछा जाता है। देखिए तो इसका मतलब होता है क्या, देखिए move content of RAM location, R से मतलब रैम हो गया, तो रैम लोकेशन में रैम में जो आपकी डाटा है उसको ट्रांसफ़र करना है कहाँ, बी का मतलब क्या होता है, कोई फंक्शन है उस फाइल में ट्रांसफ़र करनी है, इसका मतलब ये है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है, ट्वेंटी सिक्स में what is the addressing mode of M O V at the rate R zero in अस्सी इक्यावन, इसका मतलब क्या है, देखिए इनडायरेक्ट एड्रेसिंग मोड होता है ये, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका वो करेक्ट है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में how are the bits of register P S W affected if we select bank one in microcontroller अस्सी इक्यावन। मतलब कि देखिए इसमें जो आपका रजिस्टर होते हैं, स्पेशल फंक्शन रजिस्टर कुछ होते हैं, तो उसमें P S W, P S W का मतलब क्या होता है, देखिए प्रोग्राम स्टेटस वर्ड होता है। तो इसमें पी एस डब्ल्यू जो है कैसे इफेक्टेड होगा अगर हम सेलेक्ट क्या करें, बैंक वन सेलेक्ट कर रहे हैं तो उसमें, तो देखिए हमारा जो इसमें आपको बताता हूँ मैं, जो ये आपका देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है देखिए वो करेक्ट है यहाँ पर कि पी एस डब्ल्यू जो थ्री है वो उस पर वन होना चाहिए, जो P S W three pin है उस पर वन होना चाहिए, और पी एस डब्ल्यू फोर जो है इस पर जो है जीरो होगा, तो इसमें हमारा जो पी एस डब्ल्यू इफेक्ट होगा, बैंक वन सेलेक्ट करने पर पी एस डब्ल्यू जो हमारा प्रोग्राम स्टेटस वर्ड जो है वो इफेक्टेड होगा। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है। अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा इसमें डिस्क्रिप्शन में। देखिए एक्चुअली होता क्या है, देखिए जो आपका पी एस डब्ल्यू फोर है, पी एस डब्ल्यू फोर, इसको हम लिख-, लिखते हैं क्या, आर एस वन लिखते हैं, ठीक है, बोलते हैं। और जो पी एस डब्ल्यू थ्री है, P S W, P S W three है, इसको हम लोग बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं आर एस टू बोलते हैं, ठीक है, आर एस टू बोलते हैं। अब इसमें बात आती है, देखिए कंडीशन होता है इसके लिए, जैसे अगर आप इसमें अगर आर एस जो होता है आर एस वन, ऐसे एक टेबल थोड़ा सा ले लीजिए, देखिए यहाँ ये आर एस वन है, ठीक है, ये आर एस वन है और ये आपका आर एस टू है, ठीक है। इसमें देखिए zero one one zero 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 one, इसके बाद सॉरी एक मिनट, जीरो जीरो ले लीजिए, फिर जीरो वन ले लीजिए, वन जीरो ले लीजिए और फिर वन वन ले लीजिए। देखिए दोनों जीरो जीरो रहेगा, उसमें आप bank zero bank zero select करेंगे, उसको बोलते हैं। अगर दोनों इनपुट आर एस वन और आर एस टू ये दोनों जीरो जीरो रहेंगे तो उसमें आप बैंक जीरो जो है उसको बोलेंगे, बैंक जीरो बोलेंगे। और अगर आर एस वन जीरो और आर एस टू जो है वन रहेगा तो इसको हम लोग बैंक वन बोलते हैं, बैंक वन ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो और इसके बाद देखिए, तो यहाँ पर देखिए क्या है, आर एस वन जो होता है पी एस डब्ल्यू फोर को हम आर एस वन बोलते हैं और पी एस डब्ल्यू थ्री जो है इसको हम लोग आर एस टू बोलते हैं। तो देखिए जीरो और थ्री, जीरो क्या है, जीरो, ये जीरो है आपका, मतलब आर एस वन जो है वो जीरो है देखिए। और इसके बाद आर एस टू जो होता है पी एस डब्ल्यू थ्री मतलब ये वन है, तो उसको हम लोग बैंक वन बोलते हैं। देखिए यहाँ पर बताया हुआ है आपको कि जीरो और वन होने पर क्या है, बैंक वन होता है, और अगर यही वन जीरो रहेगा तो बैंक टू होता है, और वन वन रहेगा तो उसको हम लोग बैंक जो है वो थ्री बोलते हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। पी एस डब्ल्यू का मतलब क्या होता है देखिए, तो इसको हम लोग प्रोग्राम स्टेटस वर्ड बोलते हैं। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा दिया है, यहाँ पर देखिए दिया है, इसमें देखिए है क्या एक्चुअल में, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दिया है। देखिए अगर पी एस डब्ल्यू फोर जो होता है उसको हम लोग आर एस वन बोलते हैं, और पी एस डब्ल्यू जीरो जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पी एस डब्ल्यू जीरो को हम लोग बोलते हैं आर एस टू बोलते हैं, या इसी को आर एस जीरो बोलते हैं। कहीं कहीं आपको आर एस जीरो मिलेगा, कहीं कहीं इसको आर एस टू भी बोलते हैं। यहाँ पर देखिए जो जीरो जीरो होता है ये जीरो होता है, ये गलत दिया है यहाँ पर, ये जीरो होता है तो जीरो क्या होता है, जीरो जीरो दोनों पर रहने पर ये इसको हम लोग बैंक वन बोलते हैं। और इसके बाद फिर है जीरो वन को हम लोग बैंक वन बोलते हैं, फिर वन जीरो को जो होता है वन जीरो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, रजिस्टर बैंक टू बोलते हैं, और वन वन को हम लोग बैंक थ्री बोलते हैं। तो आप लोग इसको याद रखिए, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में क्या है, क्वेश्चन नंबर 28 में देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर 28 में in which one of the following mode does the DMA control kept keep control of the bus until all data has been transferred from memory from या टू पेरिफेरल डिवाइसेस। मतलब कि जो डीएमए होता है वह कौन सा मोड होता है जिस पर डीएमए जो है वो डाटा को कंट्रोलिंग रखता है, कंट्रोलिंग रखता है जब तक कि सभी डाटा जो है वो मेमोरी से पेरिफेरल डिवाइसेस पे ट्रांसफ़र ना हो जाए। तो उसको हम लोग देखिए बर्स्ट, बर्स्ट मोड बोलते हैं, बर्स्ट मोड बोलते हैं, B U R S T burst mode बोलते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो करेक्ट है। अब बात बात आती है कि बर्स्ट होता क्या है। देखिए तो बर्स्ट जो होता है देखिए इसमें मेन है क्या, ये एक temporary high speed data transfer mode होती है। इसमें मतलब कि टेम्परेरी में हम डाटा को बहुत तेज़ी से स्पीड से हम डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए हम इस सिस्टम का या टेक्नोलॉजी का या मोड का यूज करते हैं, जिसमें क्या होता है ये डाटा जो है बहुत कम समय में और बहुत तेज़ी से, मतलब 3 से 4 गुना या 5 गुना, 3 से 5 गुना तक लगभग फास्टर, मतलब तेज़ी से नॉर्मल जो डाटा ट्रांसफ़र होती है उसके कंपेयर में 3 से 5 गुना ज़्यादा तेज़ी से डाटा जो है वो ट्रांसफ़र हो जाती है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 29 है। क्वेश्चन नंबर 29 में which of the following is used by the serial port to control data rates. Data rate को कंट्रोल करने के लिए देखिए इसमें जो सीरियल डाटा को कंट्रोल करने के लिए कौन सा होता है, तो रजिस्टर पीकॉन होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट है। Which of the following is used by serial port to control the data rate. Serial port data rate control करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, रजिस्टर पीकॉन। पीकॉन का मतलब क्या है, देखिए पी से पावर होता है, सी से सी ओ एन से कंट्रोल होता है, तो पावर कंट्रोल जो लॉजिक रजिस्टर होता है हमारा उसका यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए 30 है। क्वेश्चन नंबर 30 में द एक्सटर्नल इंटरप्ट ऑफ अस्सी इक्यावन Microcontroller. देखिए Microcontroller जो होता है उसमें टोटल 5 इंटरप्ट होते हैं, तो उसमें इंटरनल इंटरप्ट 2 होते हैं और इंटरनल नहीं होते हैं, सॉरी, उसी को हम लोग टाइमर इंटरप्ट बोलते हैं। तो टाइमर इंटरप्ट होता है और इसके बाद 2 टाइमर इंटरप्ट, 2 जो होते हैं एक्सटर्नल इंटरप्ट होते हैं और एक इंटरप्ट होता है, टोटल 5 इंटरप्ट होते हैं। जिसमें देखिए हमारा आई एन टी जीरो जो होता है, I N T zero और आई एन टी वन जो होते हैं, ये दोनों हमारा जो है ये इसको हम लोग एक्सटर्नल इंटरप्ट बोलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 30 का जो है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है कि आई एन टी जीरो और आई एन टी वन जो होते हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल इंटरप्ट बोलते हैं। इसके बाद बचता क्या है देखिए आपका जो T F one, T F zero और टी एफ वन जो होते हैं, टी एफ वन, ये दोनों हमारे टाइमर इंटरप्ट होते हैं। और इसके बाद आपका आर एस या आर आई और आपका टी आई जो होता है, टी आई ये एक और इंटरप्ट होता है, ये सब। तो कुल मिला के हम टोटल 5 इंटरप्ट का यूज करते हैं यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 30 का ऑप्शन नंबर जो है वो बी करेक्ट है, आई एन टी जीरो और आई एन टी वन जो है ये इंटर-, एक्सटर्नल इंटरप्ट होते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी है, क्वेश्चन नंबर थर्टी में देखिए क्या है, which of the following is correct statement है, इसमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट है। पी आई सी जो होता है, पी आई सी जो है, P I C used hardware architecture, hardware architecture के लिए, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट है। अब पी आई सी का मतलब क्या होता है, देखिए इसको पी आई सी का मतलब होता है पेरीफेरल इंटरफेस कंट्रोलर होता है, पेरीफेरल पी आई सी का मतलब होता है पेरीफेरल इंटरफेस कंट्रोलर होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में what is the alternate function of port two of अस्सी इक्यावन। अस्सी इक्यावन में जो पोर्ट टू होता है उसका मेन फंक्शन क्या होता है, देखिए तो ये क्या करता है, हायर ऑर्डर के एड्रेस जो होता है, एड्रेस बाइट होते हैं, सप्लाई देता है उसको। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो करेक्ट है। Alternate function of port two, port two का मेन फंक्शन क्या होता है, देखिए तो पोर्ट टू का जो मेन फंक्शन होता है ये हमारा जो सप्लाई देता है हायर ऑर्डर के जो एड्रेस बाइट्स होते हैं उनको ये सप्लाई देता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो करेक्ट है। देखिए इसमें होता क्या है, जो हमारा अस्सी इक्यावन Microcontroller होता है उसमें चार पोर्ट होते हैं, port zero, port one, port two और पोर्ट थ्री होता है। इसमें टोटल चार होते हैं और सभी जो है पोर्ट, जो सभी पोर्ट होते हैं वो सभी एट बिट के पोर्ट होते हैं, ये आप लोग याद रखिए। क्वेश्चन पूछा जाता है तो जैसे इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो पोर्ट नंबर थ्री है। पोर्ट नंबर थ्री में क्वेश्चन पूछा जाता है कि मल्टी फंक्शन के लिए कौन सा पोर्ट यूज होता है, तो मल्टी फंक्शन के लिए जो है हमारा पोर्ट नंबर थ्री जो है वो मल्टी फंक्शन के लिए यूज करते हैं। कभी कभी एड्रेस वैल्यू दे देता है, उसका पूछता है कि मतलब कौन कितने एड्रेस वैल्यू तक होती है, उसका रेंज कितना है या कितने पिन होते हैं, तो टोटल चालीस पिन होते हैं। और पोर्ट वन जो होता है उसमें एक से लेके आठ तक पिन होते हैं। पोर्ट टू जो होता है देखिए पोर्ट टू में इक्कीस से लेके अट्ठाईस तक होते हैं और पोर्ट जीरो जो होता है उसमें बत्तीस से लेके उनतालीस तक होते हैं और पोर्ट थ्री जो होता है उसमें दस से लेके सत्रह तक होते हैं, पिन नंबर है ये सभी, ठीक है। आइए हम क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। देखिए थर्टी थ्री में what is the use of given अस्सी इक्यावन असेंबली प्रोग्राम, ये जो असेंबली प्रोग्राम दिए गए हैं इन सभी का यूज क्या है। देखिए तो इसमें जब mov A R zero, mov A का मतलब क्या है, देखिए ये प्रोग्राम जो है ये आपके एक्यूमुलेटर से रैम में जो है ट्रांसफ़र करने के लिए, डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए दिया है। सी पी एल जो होता है, C P L C L P का मतलब क्या है, देखिए I N C C L P का मतलब होता है जिसे कंट्रोलिंग करने के लिए हमारा यूज करते हैं। ये इंस्ट्रक्शन जो होता है लॉजिक कंप्लीमेंट के लिए यूज करते हैं। देखिए मोव है, मोव जो है डाटा को मूव करने के लिए। सी एल पी जो होता है कंप्लीमेंट के निकालने के लिए, एक्यूमुलेटर होता है कंप्लीमेंट करने के लिए। आई एन सी जो होता है इन इन्फॉर्मेशन को, जैसे इन्फॉर्मेशन होता है, इंस्ट्रक्शन होते हैं, इन्फॉर्मेशन होता है कोई, उसको मतलब ऑपरेट कराने के लिए यूज करते हैं हम। तो यहाँ पर देखिए जो ये सभी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, इन सभी इंस्ट्रक्शन का मेन असेंबली प्रोग्राम क्या है, तो ये टूज कंप्लीमेंट को फाइंड करने के लिए हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है इसका वो करेक्ट है। यहाँ पर कि it is a program to find two's complement, ये जो सभी जो अस्सी इक्यानवे असेंबली प्रोग्राम्स हैं ये आपका मोव, जैसे mov A R zero C L P complement के लिए, और I N C जो है वो इंस्ट्रक्शन होता है तो इसके लिए क्या है, ये सभी आपके प्रोग्राम जो होते हैं उन सभी को टूज कम्प्लीमेंट को फाइंड करने के लिए बनाए जाते हैं। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिया गया है। डिस्क्रिप्शन में मूव जो होता है, देखिए move instruction is copy data या items transfer to by its second operand, जो मतलब कि कोई फाइल हो, कॉपी हो, डाटा हो, इन सभी को ट्रांसफ़र करने के लिए यूज करते हैं। सी एल पी इंस्ट्रक्शन जो होता है, देखिए सी एल पी इंस्ट्रक्शन क्या है, C P L, sorry C P L जो है, C P L instruction logically complements होती है, ये कम्प्लीमेंट के लिए यूज करते हैं हम। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है आई एन सी जो होती है, आई एन सी ए होता है, तो आई एन सी ए का मतलब होता है आई एन सी इंस्ट्रक्शन जो होती है, इंस्ट्रक्शन इंक्रीमेंट होता है। ए का मतलब होता है एक्यूमुलेटर, यहाँ पर दिया है, ठीक है। आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में क्या है, which of the following instruction perform as indirect RAM to accumulator. Indirect RAM to accumulator आपको पहले बताया था देखिए कि अगर मतलब जो रैम होती है एक्यूमुलेटर मतलब कि जहाँ से जिसको भेजना होगा, जहाँ पर मूव करना होगा, उसके लिए देखिए मूव ए रहेगा। अगर आपको ए में एक्यूमुलेटर में भेजना है तो ए रहेगा, अगर बी लिखा रहता तो बी में भेजना है, और कहाँ से भेजना है एट द रेट मतलब जहाँ से उठाना है तो आर से उठाना है देखिए, और किस माध्यम से भेजना है तो वो ये आपका सेकंड डिजिट पे दिखाता है। तो देखिए यहाँ पर हम सिंपली ऐसे देखते हैं, आपको डाटा को ट्रांसफ़र करना है या इन्फॉर्मेशन को क्या है इंस्ट्रक्शन को ट्रांसफ़र करना है, तो मूव के लिए मूव हो गया। इसके बाद कहाँ करना है, एक्यूमुलेटर में करना है। कहाँ से करना है, देखिए कहाँ से करना है तो रैम से करना है, रैम में से करना है। अब के, कैसे करना है, देखिए डायरेक्ट करना है कि इनडायरेक्ट करना है, तो यहाँ पर इनडायरेक्ट करना है तो आई है। तो ये आप लोग इसको ध्यान रखिए। देखिए कि अगर कोई भी मतलब सिंपली दे देगा ऐसे, जैसे आपका देखिए यहाँ पर दे देगा तो बोलेगा इसमें जो इनडायरेक्ट तो मतलब कि आर आई से हो गया, इनडायरेक्ट रैम से जो है डाटा को ट्रांसफ़र करना है, कहाँ मूव कहाँ करना है, एक्यूमुलेटर में करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट है। देखिए यहाँ पर दिया है, इसको हम लोग देखते हैं अच्छे से, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर रखिएगा। देखिए डाटा ट्रांसफ़र ऑपरेशन है, मूव ए आर एन जो है, इसका मतलब देखिए मूव रजिस्टर, मूव हो गया रजिस्टर टू एक्यूमुलेटर, ये आपका ए आर एन जो होता है वो रजिस्टर होता है, ए जो होता है एक्यूमुलेटर होता है, मूव तो भाई आप कर ही रहे हैं। इसके बाद देखिए मूव ए डायरेक्ट है, तो move direct byte to accumulator है, देखिए डायरेक्ट हो रहा है, डायरेक्ट हो रहा है। इसके बाद कहाँ कर रहे हैं, एक्यूमुलेटर्स में कर रहे हैं, ये आपका move direct byte to accumulator. इसके बाद देखिए move A at the rate R I, R I का मतलब है देखिए move indirect RAM to accumulator. इसके बाद देखिए move A at the rate data, मतलब कि इसमें इमीडिएट डाटा जो है वो एक्यूमुलेटर में ट्रांसफर की जा रही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में a microcontroller at the rate list should consist of, जो Microcontroller होता है Microcontroller में क्या क्या कंसिस्ट होते हैं, तो इसमें देखिए आपका Microcontroller जो है आपको पहले ही बताया गया था कि Microcontroller क्या है। Microcontroller is a combination of two words, micro and controller. Micro means, micro means small in size and controller means The device that to be control operation of any system. मतलब कि Microcontroller जो होता है इसमें क्या होता क्या देखिए, तो Microcontroller जो होती है इसमें मेन रूप से क्या है कि एडिशनल बिल्डअप की जाती है। जैसे क्या रैम होते हैं, रोम होते हैं, आपके पोर्ट्स होते हैं, इनपुट आउटपुट पोर्ट्स होते हैं, सीरियल पोर्ट्स होते हैं, टाइमर, इंस्ट्रक्शन, इंटरप्ट और ये सभी होते हैं। मतलब इन सभी को क्या करते हैं हम एक ही चिप पर जो है वो कंसिस्ट करके बिल्डअप करके बना देते हैं, इसलिए इसकी साइज होती है छोटी हो जाती है, वर्क परफॉर्मेंस अच्छा रहता है। तो यहाँ पर देखिए क्या क्या होता है, देखिए कंसिस्ट क्या क्या रहता है, तो इनपुट आउटपुट होता है पोर्ट, टाइमर होता है, सीपीयू होता है, रैम होता है, रैम रोम होता है, तो ये सभी होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो करेक्ट है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को हम लोग देखते हैं। यहाँ पर देखिए in अस्सी इक्यावन microcontroller programming which instruction is use to exchange the low order and higher order nibbles within a accumulator. मतलब कि Microcontroller जो होता है उसमें देखिए लो आर्डर से हायर आर्डर में इंस्ट्रक्शन को इंटरचेंज करने के लिए कौन सा इंस्ट्रक्शन का यूज करते हैं हम। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो डी है देखिए वो करेक्ट है कि स्वैप जो होता है, S W A P swap होता है। स्वैप इंस्ट्रक्शन का यूज करके हम क्या करते हैं प्रोग्रामिंग में इंस्ट्रक्शन जो होता है स्वैप इंस्ट्रक्शन का यूज करने से हम लो आर्डर के जो निम्बल्स निबल्स होते हैं, निम्बल्स निबल्स होते हैं, लो आर्डर के निबल्स को हम क्या करते हैं हायर आर्डर के निबल्स में कन्वर्ट करते हैं एक्यूमुलेटर के माध्यम से। तो यहाँ पर option number question number thirty six का ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन क्या है, इन अस्सी इक्यावन microcontroller which of the following instruction is an example of unconditional jump. ये आप लोग ध्यान रखिएगा, अनकंडीशनल जंप यहाँ पर दिया है, तो अनकंडीशनल जंप के लिए जो होता है एल जंप होता है, एल जंप होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है वो करेक्ट है। एल से मतलब क्या होता है लॉन्ग जंप के लिए होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका जो है वो करेक्ट है। देखिए L jump, long jump is a unconditional jump, it is three byte instruction, ये तीन बाइट का इंस्ट्रक्शन होता है। In which first byte is the op code होता है, फर्स्ट बाइट जो होता है इसका अप कोड होता है, and second and third bytes represent the sixteen bit address of the target location. जो टारगेट लोकेशन होती है उसकी एड्रेस वैल्यू को ये रिप्रेजेंट करता है, थर्ड वाले जो वैल्यू होती है। तो इसकी जो देखिए क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, जो एल जंप होता है, एल जंप होता है जे एम पी, इसकी एड्रेस वैल्यू क्या, क्या होती है, या, या तो आपसे बोल सकता है कि अनकंडीशनल जो इंस्ट्रक्शन होते हैं इसकी लोकेशन वैल्यू क्या होती है, तो उसकी four time zero to four time F H तक होती है। आप लोग ध्यान रखिएगा इसको। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में क्या है, which out of the four port of अस्सी इक्यावन need pull up resistor for using it is an input or and output port. Input और आउटपुट पोर्ट के लिए कौन सा रजिस्टर का हम यूज करते हैं, तो इसमें देखिए इनपुट और आउटपुट पोर्ट के लिए जो पोर्ट जीरो होता है, पोर्ट जीरो का यूज करते हैं। तो इसमें देखिए कौन कौन सा पोर्ट होता है, तो पोर्ट जीरो जो है पोर्ट जीरो में पिन नंबर बत्तीस से लेकर पिन नंबर उनतालीस तक होता है पोर्ट जीरो में। और पोर्ट वन जो होता है, पोर्ट वन में कितना होता है, पिन नंबर वन से लेकर पिन नंबर एट तक होता है। और पोर्ट टू जो होता है, देखिए पोर्ट टू में पिन नंबर ट्वेंटी वन से लेके पिन नंबर ट्वेंटी वन से लेके पिन नंबर ट्वेंटी एट तक होता है। और पोर्ट थ्री जो होता है, पोर्ट थ्री सबसे इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें पूछा जाता है कि मल्टी फंक्शन के लिए, और यही पूछा ही जाता है जनरली कि मल्टी फंक्शन के लिए कौन सा पोर्ट यूज किया जाता है, तो मल्टी फंक्शन के लिए जो है पोर्ट नंबर थ्री का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में what is the operation mode one for M C S fifty one. M C S fifty one के लिए ऑपरेशन मोड कौन सा होता है, तो इसके लिए देखिए जो सिक्सटीन बिट का टाइमर मोड होता है, सिक्सटीन बिट का जो टाइमर मोड होता है इसी को हम लोग काउंटर मोड भी बोलते हैं, तो ये यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर देखिए कौन सा ऑप्शन नंबर बी जो है इसका देखिए वो करेक्ट है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है कि एम सी एस फिफ्टी वन के लिए ऑपरेशन मोड वन कौन सा है, तो उसके लिए देखिए sixteen bit timer mode, sixteen bit timer counter mode, या इसी को एच टी एक्स या L T X R cascade, जो एल आपका H T S, H T देखिए अभी आपको T H sorry T H होता है और टी एल होता है। टी एच का मतलब क्या होता है, देखिए टी एच जो होता है, टी एच का मतलब होता है जैसे हम कोई भी डाटा जो है वो टाइमर हाई बाइट होती है, timer high byte. T H का मतलब होता है टाइमर हाई बाइट और टी एल का मतलब होता है टाइमर लो बाइट होता है। ठीक है, तो यहाँ पर option number question number thirty nine का ऑप्शन नंबर बीस का जो है वो करेक्ट है। यहाँ पर देखिए इसकी एड्रेस वैल्यू जो है वो दिया गया है। देखिए the model the mode one operation of M C S fifty one is a sixteen bit. आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि एम सी एस फिफ्टी वन जो होता है कितने बिट का होता है, तो एम सी एस जो फिफ्टी वन होता है वो आपका सिक्सटीन बिट की होती है, टाइमर या काउंटर होता है। और इसमें देखिए क्या है कि जो इंप्लीमेंट करते हैं, इनपुट को हम देते हैं, इंक्रीमेंट जो है इनपुट को हम देते हैं सिक्सटीन बिट का, सिक्सटीन बिट का, और इसके बाद जो है ये आपका एट बिट में डाटा को ट्रांसफ़र करके आउटपुट में जो है ये प्रोवाइड कराता है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में, क्वेश्चन नंबर फोर्टी में क्या दिया गया है देखिए हम लोग इसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में which of the following addressing is a position independent, इनमें से कौन सा जो पोजीशन, कौन सा एड्रेसिंग है जो पोजीशन से इंडिपेंडेंट रहता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, देखिए इसको हम लोग रिलेटिव एड्रेसिंग बोलते हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो करेक्ट है, रिलेटिव एड्रेसिंग को हम लोग पोजीशन इंडिपेंडेंट बोलते हैं या पोजीशन से इंडिपेंडेंट होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो इसका करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर 41 है, देखिए क्वेश्चन नंबर 41 में which special function register play a vital role, vital role in the timer counter mode selection process by allowing its bits in it. तो देखिए इसमें होता क्या है कि मतलब कि जैसे जो स्पेसिफिक फंक्शन होते हैं, स्पेसिफिक फंक्शन के लिए मेन रोल जो अदा करते हैं वो किसी भी मतलब कि मोड को या सिलेक्शन को, टाइमर को, इन सभी को सेलेक्ट करने के लिए, मतलब जैसे हम लोग कोई भी चीज़ अगर सेलेक्ट करते हैं उसमें देखते हैं ना भाई इसकी बेनिफिट्स क्या है, तो ऐसे ही जो स्पेशल फंक्शन रजिस्टर होते हैं उसके लिए टाइमर या काउंटर मतलब कैसे इंपॉर्टेंट रोल जो है अदा करते हैं वो, तो उसके लिए टी मोड होता है। देखिए टी एम टी मोड होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो करेक्ट है। टी मोड जो है, टी मोड का मतलब होता है टाइमर मोड होता है। तो टी मोड जो होते हैं इसका यूज करके हम लोग देखते हैं मतलब कि उसका टाइमिंग, जैसे कोई भी देखिए फंक्शन है, ठीक है, स्पेशल फंक्शन हम करा रहे हैं तो उसमें हमारा मेन टास्क क्या होता है, हमारा टाइम जो होती है, ठीक, जैसे रीजनिंग होता है, ठीक है, रीजनिंग हम किसी लड़के को दे देंगे, कोई भी मतलब फालतू फालतू लड़का हो तो उसको हम दे देंगे तो वो मतलब ठीक है आधा घंटा में या घंटे में कर देगा, कभी कभी मतलब दो चार घंटे में कर देगा। लेकिन मेन बात होती है कि कम से कम समय में, कम से कम समय में करे तो उसको, उसके लिए हम क्या करते हैं, जो हम स्पेशल फंक्शन की डिजाइनिंग करते हैं उसमें जो टाइमर कंट्रोलर होता है इसके लिए हम जो इंस्ट्रक्शन होता है उसका टी मोड का यूज करते हैं हम। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 42 है, देखिए क्वेश्चन नंबर 42 में if we have an 11.059 megahertz crystal and we want to configure the serial to 28800 baud then what is value. कह रहा है देखिए इसमें क्या है, एक आपका क्रिस्टल फ्रिक्वेंसी जो दिया है ग्यारह दशमलव जीरो फाइव नाइन है और हम कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं, हम एक बनाना चाहते हैं, मतलब कि एक सीरियल जो है सीरियल पोर्ट कुछ बनाना चाहते हैं Microcontroller, और उसमें जो बॉड दिया है देखिए वो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ दिया है, तो हमको इसकी वैल्यू कह रहा है, इसकी जो बॉड है, बॉड है इसकी वैल्यू क्या होगी ये पूछ रहा है आपसे। तो इसमें देखिए पहली चीज़ तो बॉड होता क्या है, तो बॉड जो होता है देखिए इसमें ये आपका जैसे डाटा को ट्रांसफ़र करने के, इन्फॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करने के लिए जो हम रेट होती है उसको हम लोग बॉड बोलते हैं। मतलब कि the baud is baud rate is a rate at which information is transfer to communication channel, मतलब कम्युनिकेशन चैनल से डाटा जो है वो ट्रांसफ़र होने की रेट को बताता है, वो मतलब कितने बॉड का है। मतलब कि जैसे देखिए यहाँ पर अट्ठाईस हज़ार आठ सौ दिया है, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ बॉड दिया है, इसका मतलब क्या है, तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ का बॉड का मतलब है कि ये जो है डाटा को मतलब transfer maximum data transfer capacity इसकी जो है एक सेकेंड में, मतलब कि एक सेकेंड में अट्ठाईस हज़ार आठ सौ बिट जो है वो ट्रांसफ़र कर देगी। अगर अट्ठाईस हज़ार आठ सौ दिया है तो इसका मतलब है क्या कि ये जो इसकी सीरियल पोर्ट जो कैपेसिटी है, सीरियल पोर्ट जो या कैपेबिलिटी है डाटा ट्रांसफ़र करने की कैपेबिलिटी है वो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ जो है बिट पर सेकेंड है, ये इसकी बॉड को रिप्रेजेंट करता है। मतलब कि बॉड जो है ये रिप्रेजेंट करता है कि कोई भी डाटा है वो कितने बिट पर सेकंड जो है ट्रांसफ़र की जाएगी। हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखिए क्या है क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा समझा नहीं सकता क्योंकि आप लोग बोर हो जाएंगे ये चीज़ें, बाकी आप लोग Microcontroller कहीं ना कहीं पेड कोर्स लेके पढ़े होंगे।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर देखिए इसमें फिफ्टी हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए क्या है इसमें हमको बॉड को निकाल फाइंड करना है। तो देखिए इसमें होता क्या है, देखिए दिया है क्रिस्टल फ्रिक्वेंसी जो है वो दिया है eleven point zero five nine mega hertz और बॉड जो है वो आपका अट्ठाईस हज़ार आठ सौ दिया है। तो इसमें टी एच वन जो होता है, देखिए टी एच वन होता क्या आपको बताया था अभी पिछले वाले क्वेश्चन में, टी एच जो होता है, टी एच का मतलब होता है टाइमर हाई बाइट होता है, टाइमर हाई बाइट होता है। तो यहाँ पर हम टी एच वन निकालने के लिए देखिए होता है एक फार्मूला होता है दो सौ छप्पन, मतलब दो का पावर सिक्सटीन, जो ये आपका टी एच वन होता है ये सिक्सटीन बिट का होता है, इसलिए हम यहाँ पर दो पावर छत्तीस है, सॉरी दो सौ छप्पन इसमें है, तो दो सौ छप्पन minus crystal frequency divided by तीन सौ छ तीन सौ चौरासी डिवाइड बाई बॉड होता है। तो यहाँ पर क्रिस्टल दो सौ छप्पन minus crystal frequency, crystal frequency रखिए, डिवाइडेड करिए कितने से, तीन सौ चौरासी से, उसके बट्टे में जो है बॉड से आप डिवाइड कर दीजिए, इसको सॉल्व करेंगे तो दो सौ पचपन जो है, दो सौ पचपन आंसर आ जाएगा इसका। टी एच वन की जो वैल्यू है आपकी, जो टाइमर हाई बाइट्स होती हैं, इसकी वैल्यू जो है दो सौ पचपन आ जाएगी आपकी। इसके बाद देखिए सेम क्वेश्चन, वही सेम क्वेश्चन है यहाँ पर भी। यहाँ आपका देखिए जो क्रिस्टल फ्रिक्वेंसी है eleven point zero five nine दिया है मेगाहर्ट्ज़, और जो यहाँ पर बॉड दिया है, बॉड कितना है उन्नीस हज़ार दो सौ है। आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, टी एच वन की वैल्यू निकालनी है, कितनी मतलब हाई जो टाइमर बाइट होता है कितनी ट्रांसफ़र करेगी। तो उसके लिए देखिए क्या है, हम वही फिर मेन फार्मूला, इसमें देखिए डबल बोल दिया है तो हम दो से डिवाइड कर देंगे, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, डबल बोला है डबल बाउंड रेट, यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई करके निकालेंगे। तो इसमें देखिए क्या है, दो सौ छप्पन minus crystal frequency divide by देखिए दो सौ पहले वाले फार्मूला में देखिए क्या था, यहाँ पर तीन सौ चौरासी था, तीन सौ चौरासी हम, और जब इसमें मतलब इसमें देखिए बोला है कि डबल बाउंड रेट को फाइंड करना है, तो डबल बाउंड जो रेट है उसके लिए हम दो से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए हम किए क्या, देखिए crystal frequency into two divide by one ninety two हो जाएगा तो कट जाएगा, तो उसको टू से कट जाएगा तो वन नाइन्टी टू आ जाएगा, डिवाइड बाई बॉड। यहाँ से जो बॉड दिया है उन्नीस हज़ार दो सौ दिया है, क्रिस्टल फ्रिक्वेंसी कितना दिया है eleven point zero five nine mega hertz दिया है। आप यहाँ दो सौ छप्पन माइनस इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका जो मतलब कि ग्यारह हज़ार इलेवन एक सौ दस पाँच हज़ार नौ सौ डिवाइड बाई एक सौ बानवे बटे में एक सौ बानवे आ जाएगा। तो इसको काटेंगे देखिए सौ से मतलब ये जो है ये हंड्रेड टाइम में चला जाएगा। इसके बाद दो जीरो दो जीरो काट दीजिए आप, फिर इसको दो सौ छप्पन में से इसको माइनस कर दीजिए तो आपका दो सौ तिरपन आ जाएगा। टी एच वन की वैल्यू कितनी आएगी, दो सौ तिरपन आ जाएगी। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर में which of the following value of stack pointer undergoes pop condition from rest reset condition, मतलब कि स्टैक पॉइंटर जो होता है देखिए ये आपका रीसेट कंडीशन से पॉप कंडीशन में मतलब कैसे आता है, उसके लिए क्या कंडीशन होगी, तो उसकी जो वैल्यू होती है एड्रेसिंग वैल्यू होती है वो कितनी होगी। इसमें देखिए जो एड्रेसिंग वैल्यू होती है जीरो एच होती है, जीरो सेवन एच होती है। तो यहाँ पर जो रैम की वैल्यू बोला है तो रैम की वैल्यू के लिए देखिए स्टैक पॉइंटर की वैल्यू जो होती है वो जीरो सेवन एच है, सॉरी जीरो एट एच है, जीरो एट एच। यहाँ पर देखिए जो स्टैक पॉइंटर होता है, स्टैक पॉइंटर की जो वैल्यू होती है वो आपका zero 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 से लेके आपका जीरो जीरो से लेके एफ एफ एच तक होती है। तो एच जो होता है वो एट नंबर पर है, एच जो है एट नंबर पर है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ से क्या है, तो आपका जीरो एट एच के लिए है। अब जो इसमें आता है कि मतलब स्टैक पॉइंटर जो वैल्यू होती है वो जीरो सेवन एच होती है, लेकिन जो रैम लोकेशन होती है उसके लिए मतलब कि जो है एच तक होती है। तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, देखिए which of the following value of stack pointer undergoes pop condition from reset condition. जब आपका स्टैक पॉइंटर है वो रेस्ट कंडीशन से पॉप कंडीशन में चला जाता है तो उसमें जो स्टैक पॉइंटर की वैल्यू होती है वो कितनी होती है। देखिए नॉर्मल कंडीशन जो होती है उस समय स्टैक पॉइंटर की जो वैल्यू होती है जीरो सेवन एच होती है, लेकिन जब ये पॉप कंडीशन में चला रहा है, रीसेट से पॉप कंडीशन में चला जाता है, तो उसकी जो वैल्यू होती है वो कितनी हो जाती है, जीरो एट एच हो जाती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है देखिए बी जो है वो करेक्ट है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसमें आपको जो दिया है उसको मैच कराना है हमको। तो मैच कराने के लिए देखिए यहाँ पर कुछ मतलब शॉर्ट जो इंस्ट्रक्शन है वो दिया गया है और इसमें आगे पूछा उसका इंस्ट्रक्शन का फुल फॉर्म क्या है या यूज क्या है उसको बताना है आपको। तो यहाँ पर देखिए हम लोग डायरेक्ट आंसर देखते हैं और क्या क्वेश्चन में बोल रहा है उसको हम लोग पढ़ते हैं। देखिए टी कॉन, टी कॉन का मतलब होता है टी से जो होता है टाइमर होता है, सी से जो है कंट्रोल होता है। तो यहाँ पर देखिए टी कॉन जो होता है ये किसके लिए यूज होता है, तो ये आपका टाइमर काउंटर कंट्रोल रजिस्टर के लिए यूज होता है इंस्ट्रक्शन। इसके बाद देखिए एस एस बी यू एफ जो है, एस बी यू एफ इसकी एड्रेसिंग वैल्यू जो होती है वो नाइनटीन नाइन एच होता है। और एस बी यू एफ का जो इंस्ट्रक्शन है इसका यूज कहाँ होता है, तो सीरियल डाटा बफर के लिए यूज करते हैं, सीरियल डाटा बफर के लिए यूज करते हैं for X T T X and R X के लिए। इसके बाद देखिए टी मोड जो होता है, टी मोड का मतलब होता है टाइमर जो होता है, एम ओ डी का मतलब होता है मोड ऑफ ऑपरेशन होता है, एम ओ डी का मतलब होता है मोड ऑफ ऑपरेशन, टी से टाइमर होता है। इसमें देखिए इसकी जो एड्रेसिंग वैल्यू होती है वो आपका एट्टी नाइन एच होता है और इसके टाइम या काउंटर मोड ऑपरेशन होता है। देखिए इसके बाद पी एस डब्ल्यू जो होता है, पी एस डब्ल्यू को हम लोग क्या बोलते हैं, देखिए इसकी जो एड्रेस वैल्यू होती है डी जीरो एच होती है। और इसमें जो है पी एस डब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या होता है, प्रोग्राम स्टेटस वर्ड होता है। और इसमें जो कंटेंट होता है देखिए इसका मतलब इंस्ट्रक्शन का यूज कहाँ करते हैं, तो content status information, P S W इसके नाम से पता चला है कि जो स्टेटस होता है उसको शो कराने के लिए यूज करते हैं हम। इसके बाद देखिए पी कॉन जो होता है, पी कॉन मतलब कि पावर जो है पावर को कंट्रोल करने के लिए हम यूज करते हैं, पी से पावर होता है, सी ओ एन से कंट्रोल होता है। तो ये देखिए आइडल बिट्स होता है, idle bits power down bit होता है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में जो है इन अस्सी इक्यावन assembly language which of the following arithmetic instruction. Arithmetic instruction के लिए जो असेंबली लैंग्वेज होता है उसमें अरिथमेटिक लैंग्वेज के लिए क्या यूज करते हैं, तो डी डी ए जो होता है इसका यूज करते हैं। डी डी ए का मतलब होता है डेसिमल होता है, डेसिमल एडजस्ट के लिए यूज करते हैं। डेसिमल एडजस्ट जो है एडजस्ट एक्यूमुलेटर होता है, इसके लिए हम लोग यूज करते हैं डी डी ए। तो इसमें क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शन के लिए कौन सा यूज करते हैं, तो डी डी ए यूज करते हैं। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में which of the following is an branching instruction. Branching instruction जो होता है कौन सा होता है, तो ब्रांचिंग इंस्ट्रक्शन जो होता है आर ई टी होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो करेक्ट है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है कि ब्रांचिंग इंस्ट्रक्शन जो होता है वो आर ई टी होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन में which of the following which of the following is the default value of stack point stacks once after system undergoes the reset condition. आपको देखिए अभी डिफ़ॉल्ट जो वैल्यू होती है, मतलब कि डिफ़ॉल्ट जो इसकी वैल्यू होती है रेस्ट कंडीशन में या रेस्ट कंडीशन में तो कितनी होती है, जीरो सेवन एच होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो है वो करेक्ट है। लेकिन जब ये देखिए पॉप कंडीशन में आ जाता है, रीसेट नहीं, पॉप कंडीशन रीसेट से पॉप कंडीशन में आता है तो उसमें जीरो सेवन एच हो जाता है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में जो है डैश करके देखिए है is required baud for rate and efficient operation of serial port device. Serial port device जो होता है अस्सी का Microcontroller में जो इफिशियंट ऑपरेशन के लिए, इफिशियंट ऑपरेशन के लिए जो बॉड की वैल्यू होती है वो कितनी होती है, तो उसके लिए देखिए नौ हज़ार छः सौ होती है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो करेक्ट है। ठीक है दोस्तों, हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी तक देखे हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन से लेके क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव तक हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो फिर थोड़ा सा देखने में नहीं मज़ा आता है। और ये सब इंटरेस्ट के साथ पढ़िए, सब मज़ा आएगा, एकदम भयंकर वाले तरीके से पढ़ाई करिए। और आप लोग को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताइए, और लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने ग्रुप में शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को। यही सब हम लोगों का Motivation है। थोड़ा सा कमेंट आता है तो अच्छा लगता है हम लोगों को भी, हाँ भाई मतलब ठीक है आप लोग को अच्छा लग रहा है जो पढ़ा रहे हैं हम लोग। बाकी आप लोग अच्छी तैयारी कीजिए, ऑल द बेस्ट. ठीक है दोस्तों, thank you, thank you so much for watching my video.